गायों की मौत का एक मामला सामने आया है, जिसको लेकर कानाफूसी हो रही है। ये मामला ग्रेटर नोएडा से है। गायों की मौत की बेहद दर्दनाक घटना गुरुवार को सामने आई है। घटना सामने आने के बाद विकास प्राधिकरण, जिला प्रशासन और पशु चिकित्सा में हड़कंप मचा हुआ है। ग्रेटर नोएडा विकास प्राधिकरण की जलपुरा गांव के पास स्थित गौशाला में करीब एक दर्जन गायों की मौत हो गई है। मौत की वजह का अभी पता नहीं चल पाया है। सूचना मिलने के बाद पशु चिकित्सा विभाग और जिला प्रशासन ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। खबरों के अनुसार भूख और प्यास के कारण इन गायों की मौत हुई है। फिलहाल ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के अधिकारी मामले की जांच पड़ताल में जुटे हैं। ये गौशाला ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण ही संचालित कर रहा है। गायों की मौत के कारणों की प्राधिकरण ने अभी कोई पुष्टि नहीं की है। आशंका है कि गायों की मौत भूख प्यास की वजह से हुई है। ग्रेटर नोएडा के इकोटेक थर्ड थाना क्षेत्र के जलपुरा में ये गौशाला मौजूद है। इस घटना के बारे में बात करने के लिए ग्रेटर नोएडा विकास प्राधिकरण के अधिकारियों से संपर्क किया जा रहा है। हालांकि प्राधिकरण का कोई भी अफसर इस बारे में कुछ भी बताने को तैयार नहीं है। दूसरी ओर सूचना मिलने के बाद पशु चिकित्सा विभाग से डॉक्टरों की टीम गौशाला पहुंची। शवों का पोस्टमार्टम किया जा रहा है। इसके अलावा कई गाय बुरी तरह बीमार और लगभग मरणासन्न अवस्था में मिली हैं। उनका उपचार करवाया जा रहा है। गौशाला में गई टीम के एक डॉक्टर ने नाम नहीं छापने की शर्त पर बताया कि यहाँ स्थितियां बेहद खराब हैं। गायों का प्रबंधन बेहद ही घटिया है और साफ सफाई का भी उचित इंतजाम नहीं किया गया है। गर्मी बढ़ने और खाने पीने की सही व्यवस्था नहीं होने की वजह से गायों ने दम तोड़ दिया है। गायों की इस तरह की मौत चिंताजनक है, लेकिन अब भी ये सवाल खड़ा होता है कि वो गौभक्त कहाँ हैं जो कल तक गायों के लिए तांडव कर रहे थे और चुनावी रोटियां सेक रहे थे। आज जब बदहाली में गायों की मौत हो रही है तो ये लोग आखिर उनकी सुधि क्यों नहीं ले रहे हैं?